बड़ी खबर के साथ आपको बता दें, लगातार Aam Aadmi Party विवादों में घिरती जा रही है। जब से राज्यसभा के टिकट का बंटवारा हुआ है, तब से Aam Aadmi Party और केजरीवाल निशाने पर आ गए हैं। और इस बीच Ajay Maken ने एक पिटीशन दायर की है, जिनके खिलाफ ये पिटीशन दायर की गई है वो कोई और नहीं बल्कि राज्यसभा उम्मीदवार हैं। उनके खिलाफ अपना विरोध दर्ज करा रहे हैं Ajay Maken. साफ तौर पर उन्होंने इस बात की घोषणा की थी वो पिटीशन दायर करेंगे और आखिरकार उन्होंने ये याचिका दायर कर दी है। आपको बता दें, नामांकन पत्रों की आज छटनी होनी है और उससे पहले Ajay Maken की तरफ से ये कार्रवाई की गई है। आपकी तरफ से संजय सिंह, एनडी गुप्ता और सुशील गुप्ता को उम्मीदवार बनाया गया है। इससे पहले भी Ajay Maken का बयान सामने आया था जिसमें उन्होंने सुशील गुप्ता पर कई गंभीर आरोप लगाए थे। उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि सुशील गुप्ता ने यही कहने पर Arvind kejriwal के कि वो उनको राज्यसभा में भेजेंगे, कांग्रेस पार्टी को छोड़ा था। तो कहीं ना कहीं बयानबाजी पहले से Ajay Maken की तरफ से सामने आ रही थी और एक बड़ा फैसला, बड़ा कदम यहां पर Ajay Maken की तरफ से उठाया गया है। और आपको बता दें, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का आरोप एनडी गुप्ता पर भी लगा है, जिसके तहत आपको बता दें कि उनका नामांकन रद्द भी हो सकता है। हालांकि क्या कार्रवाई होगी अब इस पूरी पिटीशन पर यह देखना बाकी होगा। फिलहाल जो विरोध के सुर नजर आ रहे हैं दिल्ली में, चाहे विपक्षी हो चाहे पार्टी के अंदर की कला हो, उस सब के बीच दिल्ली की Aam Aadmi Party, Arvind kejriwal सरकार और उनके नेता घिरते हुए नजर आ रहे हैं। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां पर Ajay Maken की तरफ से एक याचिका दायर की है, ऑब्जेक्शन पिटीशन दायर की गई है राज्यसभा उम्मीदवारों के तहत। संजय सिंह के नामों पर हालांकि इतना विवाद नहीं हो रहा जितना विवाद जो पार्टी के बाहर से दो नामों को लिया गया है, उतारा गया है राज्यसभा के मैदान में, उनको लेकर ज्यादा विवाद सामने आ रहा है। पार्टी के अंदर की कलह इससे पहले सामने आई थी और उसके बाद जो विरोधी दल हैं वो भी सक्रिय होते हुए नजर आ रही हैं। कांग्रेस को मौका मिल गया है और इस मुद्दे को पूरी तरीके से भुनाने की कोशिश कर रही है कांग्रेस। तरुण कालरा हमारे सहयोगी न्यूज रूम से हमारे साथ जुड़ गए हैं। तरुण, मौका मिल गया है कांग्रेस को, कहना गलत नहीं होगा और इस मुद्दे को भुनाने के लिए, और Ajay Maken ने याचिका दायर की है इन दोनों उम्मीदवारों के खिलाफ।
आप देखिए, इसमें थोड़ा करेक्शन है, दोनों उम्मीदवारों के खिलाफ पिटीशन दाखिल नहीं की गई है, सिर्फ नारायण दत्त गुप्ता के खिलाफ ये पिटीशन दाखिल की गई है। चूँकि कांग्रेस का ये मानना है कि वो इस समय नेशनल पेंशन ट्रस्ट के अंदर ट्रस्टी के पद के ऊपर तैनात हैं, लिहाजा ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के अंदर माना जाता है और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल 102 के तहत वो इस समय सरकारी सैलरी के ऊपर है, सरकारी सुविधा उनके पास है, लिहाजा उनका कैंडिडेचर इस बिहाफ के ऊपर रद्द किया जाना चाहिए। Ajay Maken ने तीन पेजेस का अपना ऑब्जेक्शन पिटीशन फाइल किया है, जिसके अंदर उन्होंने बताया है कि एन डी गुप्ता, जो कि Aam Aadmi Party के उम्मीदवार हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट।
हैं पेशे से, वो नेशनल पेंशन ट्रस्ट जो कि पौने दो लाख करोड़ का ट्रस्ट है, उसमें 30 मार्च 2015 से ट्रस्टी और अभी तक बने हुए हैं और उसकी कॉपी भी उन्होंने अटैच की है। अपने आधार को पुख्ता बताते हुए Ajay Maken ने बिहारी लाल डोबरे वर्सेस रोशन लाल डोबरे उन्नीस सौ चौरासी के केस का एक हवाला भी दिया है कि इसी तरह का मामला जब पहले भी आया था ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के तहत तो इलेक्शन कमीशन ने जो पिटिशन नॉमिनेशन है उसको कैंसिल कर दिया था। और यहाँ पर सबसे आखिरी पॉइंट के अंदर कहते हैं कि further an office of trustee of the NPC entitled to remuneration, यानी कि नेशनल पेंशन ट्रस्ट के ट्रस्टी के तौर पर एनडी गुप्ता को रिम्यूनरेशन मिल रहा है, पर्क्स मिल रहे हैं और फैसिलिटीज़ मिल रही हैं। Therefore by virtue of the said benefit attached to the office of ND Gupta he is currently holding an office of profit. इसके तहत इसकी इनकी जो मान्यता है, इनके जो नॉमिनेशन है वो रद्द किया जाना चाहिए। एक महत्वपूर्ण जानकारी यह है कि कल नॉमिनेशन का आखिरी दिन था और आज इन पेपर्स की छटनी होनी है, यानी कि इलेक्शन कमीशन ये तय करेगा कि कोई उम्मीदवारी से गलती तो नहीं हुई, कहीं पर उसका करेक्शन तो नहीं है, कुछ ऐसी जानकारी तो नहीं है जो उसने छुपाई हो। तो यहाँ पर कांग्रेस ने एक बड़ा गेम खेला है, क्योंकि अगर कल तक अगर वो इसके ऊपर ऑब्जेक्शन क्रिएट करते तो हो सकता था कि आनन फानन के अंदर उनका इस्तीफा ट्रस्टी के पद के तौर पर।
तरुण, आपको रोकना चाहेंगे, ऑब्जेक्शन पिटीशन यहाँ पर दायर किया गया है Ajay Maken की तरफ से और माकन की टीम के वकील हमारे साथ जुड़ गए हैं अमन पवार जी। बहुत बहुत स्वागत है आपका Total Tv पर।
हमारे ऑफिस स्टूडियो में इस बारे में पूछेंगे हमारे।
अमन जी, आपसे जानना चाहेंगे कि Ajay Maken ने एक पिटीशन दायर किया है एनडी गुप्ता के खिलाफ और कहीं ना कहीं ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मामला दर्ज हो सकता है और उनका नामांकन तक रद्द किया जा सकता है।
हमने मांग करी है और हमने मामला दर्ज कराया है इलेक्शन कमीशन में, क्योंकि एनडी गुप्ता साहब को अरुण जेटली जी ने नेशनल पेंशन स्कीम का ट्रस्टी बनाया हुआ है, जो अपने आप में एक बहुत बड़ा लाभ का पद है। और ये लाभ का पद होने के कारण कोई अथॉरिटी ऐसी नहीं है जो इस इलेक्शन को अब, जो इस नॉमिनेशन को अब जो है यहाँ पे आगे इसको बढ़ा सकती है।
जी
ये नॉमिनेशन जो है अभी रिजेक्ट होना चाहिए हर हालत में, क्योंकि जो कानून है और जो आ, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो अलाउ नहीं करता किसी और को जो लाभ के पद पर है उसको राज्यसभा का मेंबर बनने के लिए। तो हमारी मांग है इलेक्शन कमीशन से कि जल्द से जल्द इस पे डिसीजन ले और एनडी गुप्ता साहब का जो नॉमिनेशन है उसको रद्द किया जाए।
अमन जी, आपसे जानना चाहेंगे नॉमिनेशन रद्द होने के अलावा क्या कुछ और भी प्रावधान है इस प्रोविजन के तहत कि उनको सजा हो सकती है या फिर कोई जुर्माना?
नहीं, ऐसा कोई और प्रावधान नहीं है, पर जो आदमी राज्यसभा या लोकसभा चुनकर के जाना चाहता है उसके पास पहले से कोई और सरकारी पद नहीं होना चाहिए, जो कि एनडी गुप्ता साहब के पास ऑलरेडी है। बीजेपी के द्वारा मार्च 2015 में उनको नेशनल पेंशन स्कीम का ट्रस्टी बनाया गया था अरुण जेटली जी द्वारा, और अब Arvind kejriwal जी उनको अपना राज्यसभा का मेंबर बनाना चाह रहे हैं।
जी
तो इस लाभ के पद के तहत उनका नॉमिनेशन जो है वो अभी एकदम से रिजेक्ट होना चाहिए।
अमन जी, अगर वो अपने पुराने सारे पदों को छोड़ देते हैं, जिस तरीके से आप बता रहे हैं उनको ट्रस्टी बनाया गया, अगर ये सारे पदों
नहीं, आप नहीं छोड़ सकते हैं, क्योंकि जब आप नहीं छोड़ सकते हैं, जिस टाइम पे उन्होंने नॉमिनेशन भरा था चार तारीख को, उससे पहले छोड़ना चाहिए था। जब जो कि उन्होंने नॉमिनेशन भरने के समय पे वो पद नहीं छोड़ा, तो आज स्क्रूटनी में उनका नॉमिनेशन जो है वो इलेक्शन कमीशन को अब इस प्रावधान के तहत रद्द करना चाहिए।
अच्छा, चलिए, शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी देने के लिए। बता दें आपको, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के तहत मामला दर्ज किया जा सकता है। पिटीशन दायर की गई है Ajay Maken की तरफ से, एनडी गुप्ता की तरफ, एनडी गुप्ता के खिलाफ। आपको बता दें ये वही एनडी गुप्ता हैं जिनको राज्यसभा उम्मीदवार उतारा गया है Aam Aadmi Party की तरफ से। और यहाँ पर बड़ी मुश्किलें एक तरफ Aam Aadmi Party की बढ़ने वाली हैं, तो कहीं ना कहीं एनडी गुप्ता भी अब फंसते हुए नजर आ रही हैं, क्योंकि अरुण जेटली की तरफ से उनको ट्रस्टी बनाया गया था और लाभ के पद पर रहते हुए अगर उन्होंने अपना नामांकन भरा है तो कहीं ना कहीं उनको इसका नुकसान की भरपाई करनी पड़ सकती है, यहां तक कि उनका नामांकन रद्द भी किया जा सकता है। और इसी खबर पर तरुण लगातार हमारे साथ बने हुए हैं न्यूज रूम से। तरुण, जैसा कि हमने वकील को भी सुना, वकील साहब का भी साफ तौर पर कहना है कि नामांकन रद्द किया जा सकता है। हालांकि जब उनसे जानने की यह कोशिश की गई कि जो जिस पद का लाभ उठाते आ रहे हैं अभी तक एनडी गुप्ता, अगर वो उस पद से इस्तीफा दे देते हैं तब भी उनका नामांकन रद्द करने से नहीं रोका जा सकता।
देखिए, चूंकि नॉमिनेशन फाइल करने से पहले अगर वो इस्तीफा दे चुके होते अपने ट्रस्टी पद से तो ये मामला बिल्कुल बनता भी नहीं था।
तरुण।
लिहाजा कांग्रेस के पास पुख्ता आधार है कि टिल डेट यानी कि आज 6 जनवरी 2018 की तारीख तक ND Gupta national pension scheme के अंदर ट्रस्टी के पद के ऊपर बने हुए हैं और इसका हवाला उन्होंने जो वेबसाइट है नेशनल पेंशन स्कीम ट्रस्ट की आ, उसके अंदर आ, उनका पद दिखाते हुए वेबसाइट के अंदर लेटेस्ट उन्होंने ये दावा किया है कि वो अभी भी इस पद के ऊपर बने हुए हैं। ये ऑब्जेक्शन कांग्रेस ने बहुत सोची समझी रणनीति के तहत आज उठाया है, चूंकि आज नामांकन की छटनी होनी है, यानी कि किसी उम्मीदवार से अगर नामांकन दाखिल करने में कोई गलती हुई है या फिर उसने कोई जानकारी छिपाई है या फिर उसको किसी जानकारी का पता नहीं था और उसने उसके बावजूद नॉमिनेशन फाइल कर दिया लाभ के पद पर होने के बावजूद, तो यानी कि ये जानकारी अब चुनाव आयोग के संज्ञान में लाई गई है और कांग्रेस का ये दावा है कि ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट है। हालांकि आखिरी फैसला जो डीएम है, जो इलेक्शन इधर करा रहे हैं आईएएस निधि श्रीवास्तव, उन्होंने फाइनल कॉल लेनी है। जाहिर सी बात है कि ये आनन फानन में नहीं होगा फैसला, कानूनी राय इसके ऊपर लेनी होगी, लेकिन कांग्रेस अपना पुख्ता आधार करके यहाँ पर चल रही है और यहाँ पर उन्होंने पिछले केस का हवाला भी दिया है जो उन्नीस सौ चौरासी का है, बिहारी लाल डोबरे वर्सी रोशन लाल डोबरे, जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने पाया कि जो नॉमिनी है किसी पार्टी की तरफ से वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड कर रहा है।
जी जी तरुण, मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं Aam Aadmi Party की, साथ ही साथ एनडी गुप्ता की भी। अगला कदम दिल्ली सरकार का क्या होगा, क्या लगता है? तरुण तरुण आपसे जानना चाहेंगे कि अगला कदम दिल्ली सरकार का क्या हो सकता है, क्योंकि अगर बात की जाए मुश्किलों की तो कहीं ना कहीं Aam Aadmi Party के साथ साथ एनडी गुप्ता की मुश्किलें अब रुकने का नाम नहीं ले रही बल्कि बढ़ेंगी।
देखिए, इस पूरे मामले के अंदर दिल्ली सरकार का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। पार्टी ने अपना नॉमिनेशन नॉमिनी चुनाव के लिए उतारा है, लिहाजा दिल्ली सरकार का इसके अंदर रोल नहीं है, लेकिन पार्टी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं चूँकि तीनों उम्मीदवारों को जो चूँकि छटनी का इस समय प्रोसेस चल रहा है, तीनों उम्मीदवारों को बताया जा रहा है कि संजय सिंह, सुशील गुप्ता और एनडी गुप्ता को डीएम ने अपने ऑफिस में बुलाया है, जो कि दरियागंज के अंदर सेंट्रल दिल्ली का सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट का ऑफिस है। वहाँ पर उनसे कुछ ऑब्जेक्शंस के ऊपर कुछ क्लैरिफिकेशन मांगे जा सकते हैं। संजय सिंह के नाम पर अभी तक कोई आपत्ति दर्ज नहीं हुई है किसी भी तरह से, इंडिविजुअल कैपेसिटी में भी नहीं और किसी पार्टी की तरफ से भी नहीं, लेकिन एनडी गुप्ता के नाम के ऊपर आपत्ति फॉर्मली Ajay Maken ने वहाँ पर दर्ज कराई है। लिहाजा इसको क्रॉस चेक करेगा इलेक्शन कमीशन, आगे जो उनके सुपीरियर अथॉरिटी है उनसे इसकी राय ली जाएगी कि किस आधार के ऊपर कांग्रेस ये दावा कर रही है, क्या वो बिल्कुल सही है, और अगर चुनाव आयोग को लगा कि जो पिटीशन दाखिल की गई है उसका आधार काफ़ी ठोस है और अगर चुनाव आयोग ने इसके ऊपर कार्रवाई नहीं की तो आगे हो सकता है कि दिल्ली कांग्रेस इसकी इस, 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 इनकी सदस्यता रद्द करने के लिए अदालत में भी जाए। लेकिन अभी कांग्रेस को ये उम्मीद है कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से उनकी पिटीशन के ऊपर गंभीर तौर पर विचार किया जाएगा, चूंकि उनका पूरी तरह से ये दावा पुख्ता है कि ND Gupta office of profit इस समय होल्ड करते हैं और इसलिए उनका नॉमिनेशन रद्द किया जाना चाहिए।
तो तरुण, अगर नामांकन रद्द हो जाता है एनडी गुप्ता का तो क्या Aam Aadmi Party को दूसरा उम्मीदवार उतारना माना जाएगा कि तय है, या फिर वो दोबारा से नामांकन के लिए अप्लाई कर सकते हैं?
देखिए, ऐसी सूरत के अंदर जो मेरी जानकारी है उसके हिसाब से दोबारा से नोटिफिकेशन होगा राज्यसभा सीट की उम्मीदवारी के लिए, लेकिन एक ये पार्टी के लिए मॉरल ग्राउंड के ऊपर और एक राजनीतिक स्तर पर बहुत बड़ा सेटबैक होता है कि आपकी तैयारी बिल्कुल नहीं थी और कहीं ना कहीं एलिगेशन भी लगेगा जो कि दिल्ली कांग्रेस से उठाती आई है कि अरुण जेटली के साथ नज़दीकी के कारण ही एनडी गुप्ता को ये पद, ये नॉमिनेशन दिया गया और Aam Aadmi Party और बीजेपी के अंदर सांठगांठ हो चुकी है और कांग्रेस भी आरोप लगाती आई है कि Aam Aadmi Party बीजेपी की बी टीम है।
जी
अगर उनका नॉमिनेशन रद्द कराने के अंदर कांग्रेस कामयाब होती है तो कांग्रेस इसको एक राजनीतिक मुद्दे के तौर पर भी भुनाने की कोशिश करेगी कि चूंकि उन्होंने स्टैंड लिया और उनका nexus behind the screen under the table था उसको उजागर किया, इसके कारण अरुण जेटली के नज़दीकी के कारण और उनकी अपरिपक्वता के कारण, चूंकि अगर उनको ये जानकारी होती कि ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मामला है तो ट्रस्टी पद के ऊपर वो अपना नॉमिनेशन दाखिल करने से पहले इस्तीफा दे सकते थे।
जी।
तो कहीं ना कहीं उनकी तैयारियों के ऊपर सवाल उठेंगे, उनके राजनीतिक गठबंधन के ऊपर सवाल उठेंगे और कांग्रेस कहीं ना कहीं इसको एक राजनीतिक मुद्दे के तौर पर भुनाने की कोशिश करेगी।